दोस्तों अक्सर आप मुझे पूछा करते हो कि चाइना में वेजिटेरियन खाना कैसा मिलता है, तो मैं आज आपको दिखाने वाला हूँ। ये मेरे पीछे जो वेजिटेरियन रेस्टोरेंट है जिसमें मैं आया हूँ, अभी सुबह का समय है और यहाँ पे अलग अलग पकवान बन रहे हैं। भारतीय भाषा में उन पकवानों को क्या कहते हैं वो मैं आपको यहाँ बताने वाला हूँ। कुछ शब्दों को चाइनीज में भी बताऊँगा तो आपको चीज़ें समझ में आएगी। तो ये ये रेस्टोरेंट है वेजिटेरियन रेस्टोरेंट। बहुत सारे वेजिटेरियन रेस्टोरेंट होते हैं चाइना में। लगभग चालीस प्रतिशत आबादी है वो वेज खाती है और साठ परसेंट आबादी है वो सब कुछ खाती है। तो इस तरीके से हाँ मैं दिखाता हूँ आपको, चलिए। ये बड़ी सिस्टर है जिनको चाइनीज भाषा में चेचे बोलते हैं और ये है चाइना का गुलगुला। जैसे हमारे गुलगुले होते हैं, ये यहाँ का गुलगुला, ये इसका घोल है और इसको यहाँ तुए पे सेका जाता है यहाँ पे इस तरीके से। और उसके बाद में मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ अलग अलग तरीके की जो नूडल्स होती है, ये सब्जियों के साथ बनी नूडल्स हैं और ये मक्का की बनी नूडल्स होती है। और इसके साथ में जो बड़ी नूडल्स है वो दिखाता हूँ आपको। बड़ी वाली नूडल्स ये देखिए, ये मैदा की नूडल्स हैं, इनमें और इनमें बहुत सारा फ़र्क है, दोनों एक जैसी नहीं होती है। इसके अलावा यहाँ ये फ्राइड राइस है। इसके अलावा ये बैंगन का भत्ता है। यहाँ पे जैसे इंडिया में भत्ता बनता है वैसे ही है ये। यहाँ पे देखिए ये जो मक्का होता है ना, अपने कॉर्न होता है, उसका बेबी कॉर्न जिसे बोलते हैं, छोटा बच्चा जो कॉर्न का होता है उसको यहाँ बनाया जाता है। इसके अलावा इसमें गाजर है, सतावर है, सतावर को यहाँ लूसन बोलते हैं। ये यहाँ पे पंपकिन है और ये फ्राइड आलू है। आलू को छोटा छोटा काट करके मशीन कटिंग करती है यहाँ पे दोस्तों, मशीन से ही। ये भिंडी है, भिंडी को थोड़ा सा स्टीम करके फिर ऑयल के साथ यहाँ पे रखा है। इसका नाम मुझे याद नहीं आ रहा है। इसके बगल में जो रखा है ये कुकुम्बर है। तो अलग अलग प्रकार से यहाँ रेसिपीज बनाई जाती है। अब शकरकंदी जो होती है ना हमारे, जिसे स्वीट पोटैटो बोलते हैं, इसका देखिए ये रेसिपी है। तो यहाँ अलग अलग प्रकार के स्वादिष्ट पकवान है दोस्तों कि हमारे नज़र में एक ही आता है ना कि कीड़े मकोड़े खाते होंगे यहाँ। ये कुछ पेय पदार्थ यहाँ पे है। ये सफ़ेद वाला है, ये बना है पहाड़ की शकरकंदी करके। इनका जो चाइनीज शब्द है ना उसको अगर ट्रांसलेट करोगे पहाड़ की शकरकंदी बनता है उसका। और ये है जो फूल जैसा बना दिख रहा है, इसमें थोड़ी चीनी वीनी होती है और ये गले के लिए बहुत अच्छा, जिनको सर्दी जुकाम लग जाती है उनके लिए बड़ी बढ़िया होता है ये। इसके अलावा ये देखिए ये मांड वाले चावल है। कई लोग हैं उनको मांड वाले चावल खाने की आदत होती है, तो ये मांड वाले चावल है। इसके साथ में ये सफ़ेद चावल यहाँ पे रखे हैं। तो ये प्रकार से आप देख सकते हो। इसे इसे बोलते हैं मंथो। ये बहुत सारा स्टीम है जिसके नीचे पानी है और उसकी भाप से ये पकते हैं। मंथो है और सूछाई पाव भी ऐसा ही होता है। ये क्या होता है, बड़ा होता है, जैसे हमारा समोसा होता है ना, वैसे ही ये मैदे का समोसा है और इसको स्टीम में ये पकाते हैं। हमारे तेल में तलते हैं ना, जो स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, तो ये स्वास्थ्य के लिए अच्छा होता है। इसके अंदर ये क्या करते हैं, वेजिटेरियन फल डालते हैं, सब्जियां होती है उन सब्जियों को डालते हैं। जैसे है तो आप उसमें गोभी डाल सकते हो, मशरूम डाल सकते हो, ऐसे कई चीज़ें ये डालते हैं। जो मीट वाले रेस्टोरेंट होते हैं उनमें ये क्या करते हैं, मीट डालते हैं सब्जी की जगह।
चॉपस्टिक की मदद से यहाँ पे खाते हैं। आप देखिए इस तरीके से दोनों के बीच में उठाते हैं और फिर आराम से चावल खाइए। तो ये है यहाँ का माजरा इन डंडियों से खाने का। हमारे वहाँ हाथ से खाना पसंद करते हैं, यहाँ इन डंडियों के द्वारा खाया जाता है।
ये गोभी है जिसको स्टीम किया होता है। ये देखिए पूरा गोभी है, सफ़ेद गोभी, और जो ब्रोकली होती है उसको भी ऐसे ही स्टीम करके रखते हैं। गाजर और गोभी दोनों हैं।
ये देखो आपको गजब चीज़ दिखाता हूँ। ये है यहाँ की पकौड़ी। जैसे हमारे वहाँ पकौड़ी बेसन के पकौड़े होते हैं ना, वैसे ये यहाँ के पकौड़े हैं। पकौड़ी पकौड़े जो भी आप बोलना चाहो। ये देखिए कमल का जो डंठल होता है ना, उसकी यहाँ पे ये पकौड़े निकाले हैं। साथ में यहाँ पे अंदर इन्होंने ना अलग अलग सब्जियाँ, गोभी के साथ में भी पकौड़े बनाए। ये बेसन की कोटिंग करके तेल से फ्राई करके निकाला है। तो ये भाई यहाँ का रेस्टोरेंट है, चाइनीज लोग बड़े चाव से खाते हैं।
वैसे जो चाइना में वेजिटेरियन रेस्टोरेंट होते हैं ना, वो मेरे देखे पीछे देखिए आप, येलो कलर में इनकी पट्टी होती है ऊपर, और आप कहीं भी येलो कलर की अगर पट्टी देखते हैं तो आप समझ जाना वो वेजिटेरियन रेस्टोरेंट है। और बहुत ही स्वादिष्ट खाना मिलता है। ऐसा नहीं है कि जो बॉइल्ड किया हुआ, जो स्टीम्ड खाना है वो ख़राब होगा। जो स्टीम्ड खाना है उसमें भी टेस्ट होता है, उसमें नमक, मिर्ची और ये सब चीज़ें डाल के उसको कुक करते हैं, उसको पकाते हैं। हमारे इंडिया में क्या करते हैं, पानी में उसको स्टीम करना बोल देते, पानी में उबाल देते, बोले स्टीम हो गया। यहाँ ऐसा नहीं है, यहाँ हकीकत में ही पानी नीचे उबलता है, उसकी जो स्टीम ऊपर जाती है, भाप ऊपर जाती है, उसी में पकाया जाता है।
दोस्तों आपसे रोज़ जुड़ते जुड़ते आज कई सालों से पारिवारिक माहौल बन गया है। तो आप कमेंट करके बताइए देश के किस कोने से आप मेरे वीडियोस देख रहे हैं, और आपको वीडियो अच्छे लगते हैं तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए, नहीं लगते हैं तो कमेंट करके सलाह ज़रूर दीजिए कि क्या नया किया जा सकता है और क्या चीज़ आपको अच्छी लगती है। मेरे पाँच सौ से अधिक वीडियो है, शादी ब्याह, एजुकेशन, यहाँ की खेती बाड़ी, सब चीज़ों पर, दैनिक जीवन से जुड़े सारे तमाम विषयों पर, तो उनको भी आप ज़रूर देखिए। और फिर एक नए वीडियो में नए आकर्षक पॉइंट के साथ मिलते हैं। जय हिंद दोस्तों, नमस्ते।